AB Jankari educational YouTube channel में पुनः आपका एक बार फिर स्वागत है। और आज का हमारा वीडियो का टॉपिक है वह education शिक्षा से संबंधित है। जैसा कि आपको जानकारी है कि इस, अगर आप बीएड या डीएलएड कर रहे हैं तो बीएड का फुल फॉर्म होता है बैचलर ऑफ education और डीएलएड का फुल फॉर्म होता है डिप्लोमा इन education education. तो इस प्रकार स्पष्ट है कि बीएड हो या डीएलएड हो, आपको education के बारे में अच्छे से जानकारी अवश्य होना चाहिए। तो अगर बीएड या डीएलएड करने के लिए इंट्रेंस एग्जाम देने वाले हैं या बीएड या डीएलएड कर रहे हैं या बीएड या डीएलएड कर चुके हैं तो आपको शिक्षा के बारे में जानना अति आवश्यक है। इसीलिए यह वीडियो आपके लिए काफ़ी उपयोगी सिद्ध होगा। तो चलते हैं सबसे पहले कि शिक्षा का अर्थ क्या है। ऐसे हम आम भाषा में बहुत चीज़ें जान चुके हैं, शिक्षा ये है, शिक्षा वो है, लेकिन सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि शिक्षा का अर्थ क्या है। तो शिक्षा के अर्थ जानने के लिए सबसे पहले आपको शिक्षा का शाब्दिक अर्थ जानना अति आवश्यक है। तो जैसा कि आपको जानकारी है कि शिक्षा शब्द संस्कृत के शिक्ष धातु में अप्रत्यय लगाने से बना हुआ है। पुनः सुन लीजिए, शिक्षा शब्द संस्कृत के शिक्ष धातु में अप्रत्यय लगाने से बना हुआ है, जिसमें शिक्ष का अर्थ हुआ है सीखना या सिखाना। ध्यान दीजिए, जिसमें शिक्ष का अर्थ हुआ सीखना या सिखाना एवं शिक्षा का अर्थ हुआ सीखने एवं सिखाने की क्रिया। यानी कि अगर आप कोई भी चीज़ सीख रहे हैं तो वह हुआ शिक्षा, या फिर आप कोई चीज़ किसी को सिखा रहे हैं वह भी हुआ शिक्षा। तो हमको लग रहा है अब कि आप शिक्षा का शाब्दिक अर्थ समझ गए होंगे। इस प्रकार स्पष्ट हो गया कि कोई नई जानकारी लेना या नई जानकारी किसी को देना वह आपका हो गया शिक्षा। अब चलते हैं शिक्षा का अन्य सब अर्थ के बारे में। तो जैसा कि आपको जानकारी है कि शिक्षा को अंग्रेजी में education बोलते हैं। शिक्षा को अंग्रेजी में education बोलते हैं, जो यूनानी भाषा के एजुकेटम शब्द से बना हुआ है। पुनः एक बार सुन लीजिए, शिक्षा को अंग्रेजी में एजुके-, education बोलते हैं और education शब्द यूनानी भाषा के एजुकेटम शब्द से बना हुआ है। और एजुकेटम शब्द दो शब्द, पुनः एक बार सुन लीजिए कि शिक्षा जो है अंग्रेजी में education कहलाता है और education शब्द जो है यूनानी भाषा के एजुकेटम से बना हुआ है और एजुकेटम दो शब्दों यू एम ड्यूके से बना हुआ है, जिसमें ई का अर्थ हुआ अंदर से बाहर। ध्यान दीजिएगा, ई का अर्थ हुआ अंदर से और डिको का अर्थ हुआ बाहर निकालना या फिर आगे बढ़ाना। पुनः सुन लीजिए, इस education शब्द यूनानी भाषा के एजुकेटम शब्द से बना हुआ है और एजुकेटम शब्द दो शब्दों यू एवं सॉरी ई एवं डिको शब्द से बना हुआ है, जहाँ पर ई का अर्थ हुआ अंदर से एवं डी यू सी के डी का अर्थ हुआ बाहर निकालना या अंदर से बाहर करना। इस प्रकार education शब्द का अर्थ हुआ अंदर से बाहर निकालना। इस प्रकार स्पष्ट हो गया कि विद्यार्थियों के अंदर छुपे हुए गुणों को बाहर निकालना ही शिक्षा है। तो यहाँ पे दो शब्द आपको स्पष्ट रूप से हो गया। शाब्दिक अर्थ से, अर्थ से हुआ कि शिक्षा शब्द संस्कृत के शिक्ष धातु में अप्रत्यय से अप्रत्यय लगाने से बना हुआ है और अंग्रेजी में हुआ कि शिक्षा अंग्रेजी के education शब्द से बना हुआ है और education यूनानी भाषा के एजुकेटम से बना हुआ है और एजुकेटम यू प्लस डिको शब्द से बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है अंदर से बाहर निकालना। इस प्रकार शब्द शिक्षा का पूरा अर्थ हुआ कि मनुष्य के अंदर, बालक के अंदर जो गुण छुपे हुए हैं, जो जानकारियाँ छुपी हुई है, जो एबिलिटी छुपी हुई है, उसको बाहर निकालना ही क्या है, शिक्षा है। इस प्रकार स्पष्ट हो गया कि जो गुण मनुष्य के अंदर नहीं रहता है, आप उसको डेवलप नहीं कर सकते हैं, चाहे आप कितना भी प्रयास कर लें। जो मनुष्य के अंदर, जो बालक के अंदर गुण छिपा हुआ रहता है, उसी को शिक्षा के माध्यम से हम डेवलप कर सकते हैं, आगे बढ़ा सकते हैं, छुपा हुआ को बाहर हम निकाल सकते हैं। अब हमको लग रहा है कि अब आप समझ गए होंगे कि शिक्षा का शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या हुआ और अंग्रेजी में उसका अर्थ क्या हुआ। अब हम बताएंगे शिक्षा की परिभाषा। तो शिक्षा की परिभाषा के बारे में हिंदुस्तान के शिक्षा शास्त्री या हिंदुस्तान से बाहर के शिक्षा शास्त्री बहुत सारे ऐसे परिभाषा दिए हैं जो काफ़ी इम्पोर्टेंट है। जो मुख्य परिभाषा है वही हम इस वीडियो में आपको बताने। तो शिक्षा का जो परिभाषा हम आपको बताने जा रहे हैं उसमें सबसे पहला परिभाषा है स्वामी विवेकानंद का। वो हम बताने जा रहे हैं कि शिक्षा के बारे में स्वामी विवेकानंद ने क्या कहा। आपको बताते चलें कि शिक्षा असीमित है, इसके अनेक परिभाषाएं हैं, लेकिन जो मुख्य परिभाषाएं हैं वही आपको अच्छे से जानकारी होना चाहिए। तो जो फेमस है, जैसे स्वामी विवेकानंद ने शिक्षा के बारे में क्या कहा, इसके बाद और सब हम परिभाषाएं बताएंगे। तो सीधे चलते हैं कि स्वामी विवेकानंद ने शिक्षा के बारे में क्या कहा, तो स्वामी विवेकानंद ने शिक्षा के बारे में कहा है कि मनुष्य की पूर्व निहित पूर्णता को अभिव्यक्त करना शिक्षा है। सुन लीजिए, मनुष्य के पूर्व निहित पूर्णता को अभिव्यक्त करना क्या है, शिक्षा है। मनुष्य मनुष्य के अंदर जो निहित गुण है उसको अभिव्यक्त कर देना क्या है, आपका education है। उसी के अलावा हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने शिक्षा के बारे में कहा है, वो इस प्रकार है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने शिक्षा के बारे में कहा है कि शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक तथा मनुष्य के शरीर, मस्तिष्क तथा आत्मा के सर्वांगीण सर्वोत्तम विकास से है। पुनः एक बार सुन लीजिए कि महात्मा गांधी ने कहा कि शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक तथा मनुष्य के शरीर, मस्तिष्क तथा आत्मा के सर्वांगीण सर्वोत्तम विकास से है। आपको बताते चलें ये परिभाषाएं बहुत इंपॉर्टेंट है और कहीं भी इंटरव्यू में जाते हैं या ctet की परीक्षा में भी पूछा जा सकता है कि जो है शिक्षा की ये परिभाषा किसके द्वारा लिखी गई है, किसके द्वारा बताई गई है, या फिर पूछा जा सकता है कि स्वामी विवेकानंद या महात्मा गांधी ने शिक्षा के बारे में अपने क्या परिभाषाएं दिए हैं। अतः इस परिभाषा को दो तीन चार बार चार बार आप रिपीट करके सुन लीजिए। अगला बता चले, बताते चलें कि प्रसिद्ध यूनानी दार्शनिक सुकरात ने शिक्षा के बारे में क्या कहा है। तो प्रसिद्ध यूनानी दार्शनिक सुकरात ने कहा है शिक्षा के बारे में कि शिक्षा का अर्थ उन सर्वमान्य विचारों को विकसित करना है जो प्रत्येक मनुष्य के मस्तिष्क में विलुप्त रहता है। बहुत अच्छा है परिभाषा है, सुन लीजिए कि प्रसिद्ध यूनानी दार्शनिक सुकरात ने कहा है शिक्षा के बारे में कि शिक्षा का अर्थ उन सर्वमान्य विचारों को विकसित करना है जो प्रत्येक मनुष्य के मस्तिष्क में विलुप्त रहता है। मतलब कि जो मनुष्य के मस्तिष्क में छुपा हुआ रहता है उसी को विकसित करना क्या है, शिक्षा है। अगला आपका है अरस्तु। अरस्तु ने क्या कहा है शिक्षा के बारे में, तो अरस्तु ने कहा है कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण करना ही शिक्षा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण करना शिक्षा है, किसका ये परिभाषा है? तो ध्यान दीजिए यह परिभाषा जो है अरस्तु का है। और पहला जो बताए हम, सुन लीजिए रिपीट करते हैं, पहला बताए स्वामी विवेकानंद के अनुसार, दूसरा परिभाषा बताए, तीसरा परिभाषा बताए हम आपका दार्श-, दार्शनिक सुकरात के अनुसार, और चौथा बता चुके हैं अरस्तु के अनुसार। अब हम चलते हैं सीधे जॉन डीवी ने शिक्षा के बारे में क्या कहा है। ये परिभाषाएं कम से कम पाँच छः बार अवश्य आप सुनिएगा। तो जॉन डीवी ने शिक्षा के बारे में अपनी परिभाषा इस प्रकार दिया है कि शिक्षा व्यक्ति के उन समस्त क्षमताओं का विकास करना है। ध्यान से सुनिएगा कि शिक्षा व्यक्ति के उन समस्त क्षमताओं का विकास करना है जो उसे अपने वातावरण को नियंत्रण करने तथा अपनी भावनाओं को पूरा करने योग्य बनाएगी।
पुनः एक बार इसको सुन लीजिए आप, बहुत इंपॉर्टेंट है जॉन डीवी का शिक्षा की परिभाषा। बहुत बार लोग पूछते हैं, परीक्षाएं पूछी जाती है कि जॉन डीवी की परिभाषा निम्नलिखित में से कौन है। तो सुन लीजिए, जॉन डीवी का शिक्षा की परिभाषा क्या है कि शिक्षा व्यक्ति की उन समस्त क्षमताओं का विकास करना है जो उसे अपने वातावरण को नियंत्रित करने तथा अपने संभावनाओं को पूरा करने योग्य बनाएगी। तो यह हुआ आपका जॉन डीवी का शिक्षा संबंधित परिभाषा। तो शिक्षा की परिभाषाएं बहुत है, कितना हम आपको एक ही वीडियो में बताएं। आपको जिसका परिभाषा चाहिए आप कमेंट करके बताएंगे। तो आपको बताते चलें कि इसी के साथ हमारा शिक्षा का अर्थ एवं परिभाषा समाप्त हुआ। इसमें किसी प्रकार की कमी रह गई तो आप जो है कमेंट करके पूछ सकते हैं। और क्या आपको वीडियो यह अच्छा लगा? अगर अच्छा लगता है तो लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि इस प्रकार के शिक्षा संबंधित और सारी जानकारियाँ दें, या फिर बी एड, डी एल एड या ctet में किस प्रकार की आपको समस्याएं आएगी, वो सभी समस्याओं का हल इस AB jankari चैनल के माध्यम से किया जाएगा। तो इसी के साथ हम इस वीडियो को बंद कर रहे हैं। हमको आशा है कि आप समझ गए होंगे कि शिक्षा का अर्थ क्या है और शिक्षा की परिभाषा क्या है। फिर भी एक बार रिपीट कर देते हैं कि शिक्षा शब्द संस्कृत के शिक्ष धातु में अप्रत्यय लगाने से बना हुआ है, जिसमें शिक्ष का अर्थ हुआ सीखना एवं सिखाना, वहीं शिक्षा का अर्थ हुआ सीखने एवं सिखाने की क्रिया, यानी कि जो आप सीख रहे हैं या फिर जो आप सिखा रहे हैं वही है शिक्षा। पुनः चलते हैं कि शिक्षा को अंग्रेजी में education बोलते हैं और education शब्द यूनानी भाषा के एजुकेटम शब्द से बना हुआ है और एजुकेटम शब्द जो है ई एम डी के शब्द से बना हुआ है। ई का अर्थ हुआ अंदर से और डी का अर्थ हुआ बाहर निकालना या आगे बढ़ाना। इस प्रकार शिक्षा का या education का अर्थ हुआ अंदर से बाहर निकलना। इस प्रकार हुआ कि बालक के अंदर छुपे हुए गुणों को बाहर निकालना ही शिक्षा है। तो इसी के साथ हमारा शिक्षा का अर्थ एवं परिभाषा यहाँ समाप्त हो रहा है। हमको उम्मीद है कि आप जो शिक्षा के बारे में समझ गए होंगे और इस वीडियो को कम से कम तीन चार बार अवश्य सुने तभी आपको याद हो जाएगा, क्योंकि अगर आप बीएड या डीएलएड कर रहे हैं तो शिक्षा के बारे में जानना निश्चित आवश्यक।